परमितति पद विन्दिपौ नमियो सिद्ध स्वभाव। गुरु वेशे गुपति रुई गुपति ज्ञान सहकार। तारण तरण समर्थ मुनि गुरु संसार निवार। धर्म ज्योतौ जिनवरे अर्थति अर्थ जो। भय विनाश भव जो मुन ममल ज्ञान परलो। दीप को, गुरु को, धर्म को, साक्षी को बारंबार नमस्कार। नमः। भुवन सिद्ध नमो नमः। परमाराध्य माचन वाणी। सदगुरुवर श्रीमद तारण स्वामी और सर्वज्ञ जिनेश्वर भगवान की अमृतमय देशना श्री चौबीस ठाणा के अंदर जी, जहाँ पर निगोद की भावना कैसे जीव भाता है, अर्थात अज्ञान दशा में जीव के अंदर कैसे परिणाम चलते हैं जिस कारण वह निगोद की ओर चला जाता है, यह बात अपन गुरुदेव से समझ रहे हैं। तारण स्वामी बार बार जिन वचनों का लोपन करना, भगवान के द्वारा कहे हुए मार्ग को विस्मृत करना, अर्थात वस्तु स्वरूप का विचार न करना ही यथार्थ में दुर्गति का कारण है। ऐसी प्रेरणा आचार्य श्रीमद जिन तारण स्वामी बार बार हमें दे रहे हैं भैया। <coughs> उनका बारंबार ये कहना, जीवात्मा जब तक पर पर्याय परिणमन की ओर देख रहे हो, अज्ञान धारा की ओर देख रहे हो, तब तक ही संसार अनंत है। और इस पैराग्राफ को अपन ने कल पढ़ लिया था जी जी, एक मिनट में रिवीजन कर देते हैं, फिर आप इसे पलटा देना। यदि मिथ्या प्रकृति में रमण कर रहे हो, मिथ्या प्रकृति के राग में अज्ञान भाव में लगे हुए हो भैया, और सम्यक प्रकृति मिथ्यात्व सहित भी यदि तुम राग भाव से नियम व्रत संयम कर रहे हो तो भी मोक्ष मार्ग नहीं है। यहाँ तारण स्वामी पूर्ण वीतरागता को प्रकट करने के लिए प्रेरणा दे रहे हैं। और मिथ्यात्व के साथ, एकांत पक्ष के साथ, विपरीत मानता के साथ, यदि एकांत और विपरीत मिथ्या मानता के साथ, एकांत और विपरीत मिथ्या सहित यदि त्यागी हो तो भी तारण स्वामी कह रहे हैं कि तुम्हारा त्याग किसी काम का नहीं है। क्यों नहीं है भैया?
क्योंकि त्यागी का स्वभाव है पर्याय से दृष्टि हटाना। जब तक विपरीत मानता है, नीच बुद्धि है, अर्थात शरीर में ही एकत्व की मानता है, पर्यायों में राग और द्वेष है, तब तक जीव कितनी ही क्रियाएँ कर ले, उसको जाना तो आखिरी में कहाँ है? निगोद पतनम भवतु। जाना तो निगोद में ही है। ऐसी बात तारण स्वामी ने कही है। अपन ने कल इसका अध्ययन करा था। अपन चलते हैं आगे की ओर। पलट दीजिए दीदी। अब क्या आ रहा है इसे? अरे छोटे छोटे लाइन वाला पांचन आ गए, बार बार पलटना पड़ेगा। नहीं, जूम करना नहीं कह रहा है, हम कह रहे हैं आपको बैठे रहना पड़ेगा। चलिए ठीक, ये कह रहा है कि अपन यहाँ देखें, अब तारण स्वामी क्या कह रहा है कि जिन उक्त, देखो जिनेन्द्र भगवान ने क्या कहा, जिन उक्त ज्ञान रमण, जिनेन्द्र भगवान ने क्या कहा भैया? सर्वज्ञ जिनेन्द्र भगवान ने कहा है कि इस मनुष्य भाव में यदि तुम्हें कुछ काम करना है, यदि कुछ काम करना चाहते हो इस मनुष्य भाव में, तो सर्वज्ञ जिनेन्द्र परमात्मा ने कहा है कि ज्ञान स्वभाव में रमण करना एकमात्र उपाय है। यदि कुछ करना चाहते हो इस मनुष्य भाव में, यदि कुछ अच्छा करना चाहते हो, कुछ ऐसा करना चाहते हो जिससे आत्मा अनादि अनंत काल के दुख से मुक्त हो जाए, कुछ ऐसा करना चाहते हो जिससे आत्मा अनंत काल के लिए सुखी हो जाए, जन्म मरण के बंधन से छूट जाए, यदि जीव आत्मा यदि तुम कुछ ऐसा अच्छा करना चाहते हो जिससे तुम्हारा मतलब आपका और हमारा अनंत काल का जन्म मरण मिट जाए, यदि कुछ ऐसा अच्छा करना चाहते हो तो एक काम करो भैया। क्या करें तारण स्वामी कि हमारा अनंत काल का दुख मिट जाए, अनादि अनंत काल के जन्म मरण मिट जाए, ऐसा क्या करें तारण स्वामी? तो तारण स्वामी कह रहे हैं जिन उक्त ज्ञान रमन रमन, क्या करें तारण स्वामी कि जीवात्मा कुछ ऐसा करो जिससे सब झंझट ही खत्म हो जाए। वो क्या है कि स्वयं के स्वभाव को सर्वज्ञ जिनेन्द्र परमात्मा ने जो वीतराग स्वभाव कहा है, उस अनंत चतुष्टय स्वभाव में तत्काल रमण करो, ज्ञान में रमणता को प्रारंभ करो। सम्यक ज्ञान से ज्ञान स्वभाव की रमणता को बढ़ाओ, सम्यक ज्ञान के साथ रहो, कर्ता बुद्धि के साथ मत रहो, राग बुद्धि के साथ मत रहो, कसाय भाव के साथ मत रहो। अरे जब भी पक्ष हो तुम्हारे अंतर से, जब भी तुम अंतर से किसी का पक्ष करो तो वो तुम्हारा स्वभाव, तुम्हारा ज्ञायक स्वभाव होना चाहिए। पक्ष मतलब यदि अंतर से तुम किसी को अपना समर्थन दो तो वो समर्थन अपने ज्ञायक स्वभाव का होना चाहिए। मतलब मेरे उपयोग को मेरे स्वभाव का पक्ष होना चाहिए, ज्ञान स्वभाव का पक्ष होना चाहिए। मेरे उपयोग को बाहर के चलने वाले परिणमन का पक्ष नहीं होना चाहिए। देखो, ज्ञानियों को भी पक्षपात है, एक काय का पक्षपात है, अपने चैतन्य स्वभाव का पक्षपात है, पर पदार्थों में पक्षपात नहीं है।
पर पदार्थों में पक्षपात करोगे तो एक से राग होगा, दूसरे देश होगा। पर में यदि पक्षपात करोगे तो भैया किसी न किसी की विराधना हुए बिना नहीं रहेगी। देखो कैसे कैसे। अशुभ का पक्षपात करोगे तो आपके जीवन में पाप होंगे, दुर्गति में जाना पड़ेगा। अशुभ का पक्षपात, घर गृहस्थी पद परिवार का पक्षपात होगा तो आपके जीवन में शुभ क्रियाएँ भी नहीं होंगी, नियम भी नहीं होंगे, व्रत भी नहीं होंगे, संयम भी नहीं होगा। हाँ और शुभ क्रियाओं का पक्षपात होगा तो तो शुभ क्रियाओं का पक्षपात होगा तो भी आपके जीवन में शुद्ध नहीं होगा, ज्ञायक तत्व नहीं होगा। लेकिन जीवात्मा यदि ज्ञायक स्वभाव का पक्षपात होगा तो यदि अपन ज्ञायक स्वभाव का समर्थन करेंगे तो ज्ञायक स्वभाव का समर्थन करेंगे तो अशुभ का अपने आप पूर्णता त्याग हो जाएगा, शुभ भूमि का अनुसार रहेगा और अपना काम तो है, क्या है भैया? जिन उक्त ज्ञान रमन, जिनेन्द्र भगवान ने जो ज्ञान स्वभाव में रमण करने के लिए अपने को विशेष आज्ञा दी है, वो अपना काम है। हम्म, भगवान की आज्ञा मानेंगे कि नहीं? तो अपन भगवान की आज्ञा को मानने के लिए तैयार रहें और जिन भगवान ने जो ज्ञान स्वभाव में रमणता की बात कही है, उसे मूल आधार में स्थापित करें, अपनी श्रद्धा का विषय बनाए। और क्या कहना था स्वामी? प्रथम ज्ञान पद श्रेष्ठ। देखो देखो देखो, हे हे जीवात्मा, हे भव्य जीव, प्रथम पहला काम करो। देखो भैया, बुढ़ापे में करने योग्य काम की बात नहीं कर रहा था पहला जीवन का पहला कार्य इस मनुष्य भाव में यदि आपकी आयु आठ वर्ष से ऊपर निकल गई है तो आपके जीवन का पहला काम, क्योंकि आठ वर्ष तक तो कुछ होना नहीं है, नौ महीने माँ के गर्भ के और सात महीने और सात वर्ष और एक महीने गर्भ के बाद परिपक्व दशा प्राप्त करने के लिए, तो उतने समय तक तो सम्यक दर्शन की प्राप्ति नहीं करी जा सकती। लेकिन ये तुम आठ वर्ष से ऊपर की आयु के हो गए हो, आठ वर्ष से ऊपर तुम्हारी आयु हो गई है, तो सावधान जीवात्मा। तो भाई क्या करने योग्य है यदि आठ वर्ष से ऊपर हम हो गए हैं तो? प्रथम कार्य है आपका, पहला काम है ज्ञान पद श्रेष्ठ। क्या करना है? हम्म। अरे यदि आठ वर्ष से ऊपर की उम्र यदि आपकी हो गई है तो पहला काम आपके लिए है कि आपको अपने ज्ञान में श्रेष्ठ पद को ग्रहण करना होगा। सबसे पहला काम, प्रथम पहला सर्वश्रेष्ठ कार्य। क्यों भैया? अरे क्योंकि बाहरी पदों में जन्म मरण करते हुए अनंत काल निकल गए। संसार में चौरासी लाख योनियों में जन्म मरण करते हुए, नाना प्रकार की वेदना भोगते हुए, नाना प्रकार की कलह को भोगते हुए चौरासी लाख योनियों में परिभ्रमण होते होते अनंता अनंता अनंत काल बीत गए। और अनंत अनंत काल बीतने के कारण से क्या हुआ भगवान जी? अपना कल्याण तीन काल में नहीं हुआ।
प्रथम ज्ञान पद श्रेष्ठ, पहला काम है ज्ञान में अपने श्रेष्ठ पद को प्राप्त करो। ज्ञान में श्रेष्ठ पद मतलब अपना अविनाशी जो ध्रुव स्वभाव है, परिपूर्ण ज्ञान मात्र सत्ता है, जिसे अपन परमात्मा कहते हैं, वो अपना अनंत ज्ञान में स्वभाव ही है। लेकिन भैया, जीव को ऐसे परम अतीन्द्रिय, जितेंद्रीय, परम पद, श्रेष्ठ पद को ग्रहण करने का भाव है क्या? पहला काम है ये, प्रथम लिख दिया, पहला शब्द डाल दिया ना। पहला कार्य है आत्मज्ञान को प्राप्त कर लो, उसके बाद संसार में भैया जो कर्मोदय चल रहा है उनको परिणाम चलने दो। घर, पुत्र, परिवार, मकान, दुकान, लाड़ी, गाड़ी, बंगला, शादी, ब्याह, पढ़ाई, लिखाई, जो कुछ भी आप कर रहे हो, जो कुछ भी संयोग में घट रहा है, वो कर्माधीन है। अच्छा बुरा, इष्ट अनिष्ट, जितना कुछ भी संसार में हो रहा है ये कर्माधीन है। वही हमारे लिए क्या काम है? प्रथम कार्य है आपके लिए ज्ञान पद श्रेष्ठ। क्या काम है भैया? अपने ज्ञान में श्रेष्ठ पद को अंतर अनुभूति का विषय बना लेना आपके जीवन का पहला काम है। और जीवात्मा, आपके जीवन का ये पहला काम जिस दिन हो जाएगा, उस दिन आपके जीवन में जय जयकार मच जाएगी। जय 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 जय। ओ गजब, क्या गजब की बात। जिनुक्त ज्ञान रमण, जिन भगवान ने कहा है ज्ञान भाव में रमण करो। क्यों? क्योंकि ज्ञान में रमण करके प्रथम ज्ञान पद श्रेष्ठ, अपने प्रथम कार्य को पूरा कर लो। क्या? कि अपना जो ज्ञान में पद है उस श्रेष्ठ पद को ग्रहण कर लो। और क्या करना था तारण स्वामी? कहते पदार्थ ज्ञान विज्ञान सहकार मिलन। क्या करो भैया? अरे जीवात्मा, परम शुद्ध पदार्थ, ये पुण्य पाप पदार्थ की बात नहीं चल रही है। परम ज्ञान में विज्ञान में, अरे देखो देखो ऐसे समझो, पर पुण्य पाप पदार्थ से भिन्न होके परम पदार्थ जो अपना चैतन्य पदार्थ है, ऐसे ज्ञान विज्ञान, ऐसे भेद विज्ञान के बल पे केवल ज्ञान के विज्ञान में अपने परम पदार्थ का वेदन करो, उससे मिलन करो, उसका सहकार करो। परम पदार्थ का सहकार करो। परम पदार्थ कौन सा है बताओ भैया? सोना चांदी हीरे मोती, ये, ये परम पदार्थ कौन सा है? अच्छा, क्या छप्पन प्रकार के भोजन, कौन सा परम पदार्थ? अरे पुण्य पाप परम पदार्थ नहीं है, परम पदार्थ पुण्य पाप नहीं है। तो परम पदार्थ कौन सा भैया? परा पदार्थ है ज्ञान विज्ञान, ज्ञान विज्ञान में अपना स्वभाव, चेतन लक्षण में आत्मा, केवल ज्ञान में ध्रुव चेतन शक्ति का स्वामी।
भैया कैसे मिलेगा? पुण्य पाप आदि कर्मों से भिन्न। जो पुण्य पाप आदि कर्म दिखाई दे रहा है ना, इन पुण्य पाप आदि समस्त कर्मों से भिन्न अंतर में भेद ज्ञान की शक्ति को जगाओगे, तब क्या होगा? पदार्थ ज्ञान विज्ञान। तो पदार्थ कैसा दिखाई देगा? शुद्ध ज्ञान विज्ञान में अपना शुद्ध चैतन्य वीतराग पदार्थ दिखाई देगा। क्या करें गुरु महाराज? सहकार, इस परम पदार्थ का सहकार करो, मिलन। अरे देखो तो देखो तो देखो तो, इस केवल ज्ञान में अविनाशी पद से ही मिलन करो, यही परम पदार्थ है। संसार के पुण्य पाप जनित सारे पदार्थ क्षणभंगुर है, विनाशिक हैं और बिला जाने वाले हैं, और परम पदार्थ आत्मा अपना ज्ञान विज्ञान में केवल ज्ञान में पद, इसका सहकार यदि अंतर में करोगे तो ये शाश्वत है, अखंड है। एक बार इससे मिलन कर लो, केवल ज्ञान में सत्ता को प्रकट कर लो, फिर कभी तुम्हें कोई आकुलता नहीं होगी। सा शरीरी केवली हो जाओगे और सा शरीरी अरिहंत दशा को प्राप्त करके तीनों लोकों के में नाथ कहलाओगे, तीनों लोकों में परमात्मा होगे, तीन लोक के ईश्वर के स्वामी, यथार्थ में ईश्वर, ईश्वरत्व प्रकट हो जाएगा आपके अंदर में। कैसे हो जाएगा? पदार्थ, परम पदार्थ को ग्रहण करने से। क्या है वो? ज्ञान विज्ञान में। क्या करें? सहकार, मिलन। एक बार उससे मिलन करो और छुट्टी करो हमेशा की। एक बार केवल ज्ञान प्रकट हो गया तो फिर संसार की किलकिल खत्म। हम्म। देखो तारण स्वामी की बात मानना है कि नहीं मानना? मिलन आहार, ये आहार करो, ये बहुत तेज भूख लग रही है क्या ना, <laughs> तो भाई आहार करो। आत्मा अनंत काल से भूखी है। देखो आत्मा अनंत काल से देवों के देव गति में चले गई तो देवों के देव गति में जाके देवों के अनंत सुखों को भोग लिया। देव योनि में गई ये आत्मा तो देवों के अनंत वैभव को भोग लिया, खूब खाया, खूब भोग करे भाई। नरक गति में गई आत्मा तो भैया कसायों से पेट भरा, खूब मार काट कर ली, खूब सब कुछ कर लिया। यहाँ तिर्यंच गति में गया तो चर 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 के भोगों की काम की वासना में और भोजन की तलाश में जीवन निकल गया। और भैया क्या बोलते हैं, अब मनुष्य गति में आ गया तो अभी परिग्रह की ऐसी ऐसी लालसा अंतर में बैठी हुई परिग्रह की कि बस जोड़ते जाओ, जोड़ते जाओ, जोड़ते जाओ, खाते जाओ, जोड़ते जाओ, खाते जाओ, जोड़ते जाओ। तो भगवान जी ये चार संज्ञाओं से, इन चार संज्ञाओं का उदय होने से दुख देने वाली दुखकारी, ये चार संज्ञाओं का वेदन होने के कारण से जीव कहाँ लगा हुआ है? काय का आहार कर, कर रहा है? कसायों का ना। अरे कितना खाओगे भगवान जी, आज तक जितना खाया है यदि उस उन उनके एक एक दाने का हिसाब लिया जाए तो भगवान जी पूरी सृष्टि की रचना डबल से हो जाए, इतना खाया है। मतलब ये आपका जो मध्य लोक में जो दिखाई दिखाई दे रहा है, जहाँ मेरा भरत क्षेत्र, इत, इतने पुद्गल इससे ज्यादा पुद्गल परमाणु ग्रहण कर चुके होगे तुम।
<laughs> और पूरा भरत क्षेत्र फिर से बन जाए। तो क्या कह रहा है? मिलन आहार। क्या कर रहा है जीवात्मा? ज्ञायक स्वरूप में मिलन करो, अपने ज्ञान आहार की तृप्ति लो। आत्मा अनंत काल से क्षुधा में पागल हो रही है, राग की क्षुधा, द्वेष की क्षुधा, कसाई की क्षुधा, भोग की क्षुधा, वासनाओं की क्षुधा, ये आत्मा में, अंतर में, अंतरात्मा में अनंत अनेक प्रकार की क्षुधा होने के कारण से, क्षुधा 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 की वेदना होने के कारण से ये आत्मा क्या कर रही है? अनंत अनंत संसार में जन्म मरण कर रही है। अब इस आत्मा को तृप्त करना चाहते हो, संतुष्ट करना चाहते हो, साम्य भाव, समता भाव में, साक्षी भाव में आनंद का रसपान कराना चाहते हो, एक काम करो, मिलन आहार, अपने शुद्ध आहार से मिलो। अरे तारण स्वामी शुद्ध आहार क्या है? ज्ञान सहकार आहार। अरे ज्ञान में ज्ञायक स्वभाव का सहकार रूप शुद्ध आहार ग्रहण करो, शुद्ध आहार ग्रहण करो। विधि लगाओ भैया, उपयोग की विधि लगाओ। कहो उपयोग राजा आत्रो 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 तिष्ठो तिष्ठो तिष्ठो, हे स्वामी नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु, हे चेतन स्वामी आत्रो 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 तिष्ठो तिष्ठो तिष्ठो, हे उपयोग राजा आओ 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 और अपने में ठहर जाओ। और क्या करो? ज्ञान सहकार आहार और ज्ञान स्वभाव के सहकार का आहार करो। लगाओ विधि। अरे तारण स्वामी कह रहा है विधि लगाओ। तारण स्वामी काहे की विधि लगाए? मिलन आहार, भाई आहार से मिलने की विधि लगाओ। अरे तारण स्वामी कौन से आहार से मिलने की विधि लगाए? कि ज्ञान सहकार आहार, ज्ञान के सहकार का आहार करो भैया। तो तारण स्वामी ज्ञान के सहकार का आहार कैसे करेंगे? कि ना मुनियों को आहार कैसे कराते हो, साधुओं को, साधकों का आहार कैसे कराते हो? कि बड़े विनय से, भक्ति भाव से, नौदा भक्ति से कराते हैं। क्या करते हो? कि ना आइए हे स्वामी नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु, ऐसे कहो हे शुद्धात्मा आपकी जय हो, नमस्कार हो, नमस्कार हो। क्या करते हो? आत्रो आत्रो, हे उपयोग अंदर में आओ, अंदर में आओ। फिर क्या कहते हो? तिष्ठो तिष्ठो, बैठिए बैठिए, आसन ग्रहण कीजिए। ऐसे उपयोग से बोलो, अपने आसन, सिंहासन, कमलासन, सिद्धासन, इन आसनों को ग्रहण करो अंतर के। इन चार आसनों में बैठो और क्या करो? अरे ज्ञान के सहकार का आहार करो और आत्मा को अनादि अनंत काल के लिए तृप्त कर दो। आत्मा यदि अपने ज्ञान आहार में तृप्त हो गई, अपने शुद्ध अतीन्द्रिय आनंद में तृप्त हो गई, तो ये आत्मा कभी जन्म मरण नहीं करेगी। किनारे भैया ये आहार तो बहुत कठिन है, बहुत कठिन है, बहुत कठिन है, ये बहुत कठिन आहार है, बहुत। अरे ये आहार बहुत सरल है, अपना है। <laughs> अरे भैया देखो भैया मान जाओ, अरे चार आहार, चार दान करवा रहे तारण स्वामी निश्चय वाले।
आहार में पात्र को आहार दो, पात्र साधु को आहार दो, पात्र साधक को आहार दो, कुलिंगी और अपात्र दिखाई दे तो भगा दो, देखो भी मत उनकी तरफ। तो भैया अंतर में ज्ञान सहा, अंतर में ज्ञान स्वभाव का सहकार करो, इसका ज्ञान आहार कराओ। और देखो तो, देखो तो बाधा रहित अबाधा अभयदान आहार, देखो तो, देखो तो, देखो तो अभयदान करने के लिए कह रहा है। अभयदान कैसी के क्या है भैया? अरे मेरी आत्मा बाधा रहित कैसी है? समस्त प्रकार की कर्मों की बाधा से रहित है। अबाधा, अव्यावाद, अबाधा मेरी आत्मा का स्वभाव है। अरे ऐसे सर्व कर्म आहार को छोड़ के क्या करो, बाधा रहित आत्मा को सर्व कर्मों की बाधा से भिन्न जानो, अबाधा अव्यावाद स्वभाव वाला जानो, अभयदान आहार। देखो तो भैया अभयदान का आहार लो, ज्ञान आहार करोगे तो आत्मा राग देश के भय से मुक्त हो जाएगी, <laughs> सब कर्मों की बंद विघ्न बाधा छूट जाएँगी। <laughs> विश्वास नहीं होता ना, कर्मों की विघ्न विघ्न बाधाओं से रहित। किसकी बात कर रहा भैया? कौन है? अपने स्वरूप में रमणता का भैया आनंद अभेदान है। ज्ञान आहार को ग्रहण करो। अरे ऐसे ज्ञान विज्ञान में वीतराग तत्व का आहार ग्रहण करोगे और अपने अंतर में निशंक निर्भय और अभय रहोगे कि अरे इस जगत में मेरा तो कोई कुछ बिगाड़ ही नहीं सकता, मैं तो अव्यावाद स्वभाव वाला हूँ। ऐसे अभेद अभेदान और आहारदान दो अपनी आत्मा को। या ऐसा अभेदान और आहारदान देने से क्या होगा? अरे जीवात्मा यदि ऐसा आहार दान दोगे, ऐसा अभयदान दोगे तो क्या संसार के जन्म मरण से छूट जाओगे? निशंक रहो, निश्चिंत रहो, निसल रहो, बिल्कुल किसी भी अज्ञान को, कर्म की बाधा को, मोह राग के प्रपंच को, संसार की इंद्रिय विषय वासनाओं को बिल्कुल मत देखो। ज्ञान ज्ञान मिलन करो, आहार ज्ञान से आ, वो आहार दान से मिलन करो, ज्ञान के सहकार रूप आहार दान को ग्रहण करो और बाधा से रहित अभय होके अपनी आत्मा को अभय दान देके भैया ज्ञान दान और अभय दान, आहार दान, इन सब दान में रत रहो भैया। ज्ञान ज्ञान अभय और आहार तीन हो गए। औषधि दान की चर्चा बाधा रहित होना नीचे आ रही। तो क्या कह रहा है भैया? अच्छे आनंद से रहो भैया। देखो भैया, ज्ञान, ज्ञान से क्या बोलते हैं, आहार से मिलन करना आहार दान हो गया। ज्ञान का आहार कर करो, ज्ञान दान हो गया, आहार दान हो गया और अभयदान हो गया। अब नीचे इच्छन्ति ज्ञान रमण बाधा मुक्ति भेषज। अब देखो क्या कह रहा है, इच्छन्ति ज्ञान रमण, सुनो सुनो भव्य आत्मा, ज्ञान स्वभाव में रमण करने की इच्छा पैदा करो। <laughs> जी जी ऊपर कर दो इसे और आप फ्री हो जाओ। इच्छंती वाले पैराग्राफ को ऊपर टॉप पे कर दो, बस इतने ही वांछन हो पाएगा। क्या कह रहा है? इच्छंती ज्ञान रमण बाधा मुक्ति भेषज विमुक्ति भेषज। क्या कह रहा है? अपने ज्ञान स्वरूप में रमण करने की भावना अंतर में जागृत तो करो कि मैं ज्ञायक स्वभाव आत्मा। इच्छंती काय की इच्छा? भैया राग देश की इच्छा नहीं, कसाय की इच्छा नहीं, पुण्य पाप की इच्छा नहीं, तो गुरुदेव काय की इच्छा? इच्छंती ज्ञान रमण। अरे इच्छा करो, इच्छा करो, इच्छा करो, भावना भाव, भावना भाव, भावना भाव। गुरु महाराज काय की भावना भाव है? इच्छंती ज्ञान रमण। अरे ज्ञान स्वभाव में रमण करने की इच्छा तो करो, बाधा विमुक्ति भेषज। जब तुम सर्व बाधाओं से रहित होके देखोगे तो बाधाओं से मुक्त ही भेषज औषधि दान है। क्यों? क्योंकि राग देश की बाधा से रहित आत्मा का निर्विचिकित्सा स्वभाव है। सब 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 बाधाओं से मुक्त। भेषज औषधि, काहे की औषधि? ज्ञान की औषधि भाई। देखो भैया, ज्ञान का ही आहार, ज्ञान की औषधि, ज्ञान से ही अभय। सम्यक ज्ञान मूल में है तो आपके चारों दान अंतर में हो जाएँगे। सावधान चेतन, शुद्ध स्वभाव में रमण करने की यदि इच्छा अपने अंतर में है, इच्छन्ति ज्ञान रमण, यदि शुद्ध स्वभाव में, वीतराग स्वभाव में, ज्ञायक स्वभाव में, ज्ञान मात्र सत्ता में यदि रमण करने की आपकी भावना है तो ज्ञान में रमणता करना तो ज्ञान आहार हो ही गया, ज्ञान हो ही गया, ज्ञान, ज्ञान दान, ज्ञान में रमण करना ज्ञान दान, और भैया ज्ञान को ग्रहण करना आहार दान, ज्ञान से ज्ञान को प्राप्त करके, आत्मज्ञान को प्राप्त करके निशंक निर्भय हो जाना अभयदान, अभय हो जाना अभयदान। और भैया राग, ज्ञान में रमणता से राग द्वेष का अभाव तो हो गई, बाधा बिलाएँगी तो औषधि दान, भेषज दान। एक ज्ञान सम्यक ज्ञान का प्रकाश कर लो और चार दान अंतर में होंगे, निश्चय वाले, बिल्कुल विशुद्ध होंगे चार। और एक अंतर में निर्णय मत करो तो जीवन भर मर जाओ तड़प तड़प के जीवन, अज्ञान भाव में, संसार की माया में उलझ के और अपना जीवन खत्म कर लो। तो तारण स्वामी की बात बड़ी मंगलमय है, बहुत आनंद को देने वाली है, अंतरात्मा को बहुत सुखी करने वाली है। इच्छन्ति ज्ञान रमण, ज्ञान स्वभाव में रमण करने की इच्छा करो, बाधा विमुक्ति तो सब बाधाओं से छूट जाओगे, भेषज और भेषज दान उपलब्ध हो जाएगा, मतलब औषधि दान प्रकट हो जाएगा। भेषज बाधा पर्याय अनंत मिलन। देखो देखो तारण स्वामी क्या कह रहे हैं भैया, औषधि वही है जो जीव को पर पर्याय की बाधा से क्या करे भैया, अलग करके और अनंत मिलन, अपने वीतराग स्वभाव से मिलन करा दे, अनंत चतुष्ट स्वभाव से मिला दे। हम्म।
अरे तारण स्वामी क्या कह रहा है, सुन रहे हो कि नहीं? भेषज बाधा पर जाओ, भेषज मतलब औषधि दान क्या है? बाधा पर जाओ, जितनी भी पर्याय की बाधा दिख रही है उन सबका क्या करे, नाश कर दे, उन पर्याय की बाधाओं को तोड़ दे, पर्याय की जंजाल को नाश कर दे, पर्याय परिणमन की दृष्टि को मिटा दे, और अनंत मिलन, और जो अपना अनंत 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 चतुष्टय में जो वीतराग स्वभाव है, इस अनंत चतुष्टय में वीतराग स्वभाव से अपना आपका और हमारा मिलन करा दे, इसका नाम है औषधि दान। ये है सच्ची औषधि। एक बार इस औषधि को ग्रहण कर लो तो अनंत अनंत काल के जन्म मरण मिट जाएंगे। अच्छा एक बात बताओ, संसार शरीर भोग उपभोग मन वचन कांति कृत कारित अनुमत, नीचे जो तारण स्वामी कह रहे हैं बिल्कुल इससे विपरीत बात कह रहे हैं। जो भी कह रहे थे ना चार दान की बात, ये चार दान निश्चय वाले हैं भाई। यदि ये अपने जीवन में आ गए तो, तो फिर कोई बात ही नहीं। हम्म। और यदि जीवात्मा ये शुद्ध चार दान में यदि बाधा डाली तुमने, जो तारण स्वामी ने कहा है आहार ज्ञान औषधि और ये, तो फिर क्या होगा? संसार शरीर भोग उपभोग मन वचन क्रांति मतलब काय कृत कारित अनुमत, क्या होगा? अनंतानंत बाधाएं प्रकट हो जाएंगी संसार। देखो एक सिद्धांत सिद्ध होता है यहाँ। क्या सिद्धांत सिद्ध होता है भैया? बहुत बड़ा सिद्धांत सिद्ध हो रहा है कि यही जीवात्मा अपन अपने निश्चय आहार से, यदि निश्चय ज्ञान दान से, निश्चय औषधि दान से, निश्चय अभय दान से और निश्चय आहार दान से, यदि अपन चार निश्चय आहार दानों से अपन यदि विमुख हैं तो क्या होगा? अपने को ये संसार शरीर भोग जो मिले हैं ना, वो भोग उपभोग मन वचन काय कृत काय अनुबोधना से जो अपन अंतराय कर्म को बांध रहा है, लाभ अंतराय, भोग अंतराय, वीर अंतराय, मोह के कारण से, तो जीवात्मा आज अपन ये शरीर आदि की बाधा से बंधे हुए हैं ना, उसका कारण मालूम क्या है? सावधान जीव, आज अपन इस शरीर आदि की बाधा से बंधे हुए हैं, इसका कारण यह है कि निश्चय शुद्ध दान अपने जीवन में नहीं। सावधान, सोना नहीं, सुनो क्या लिखा है आखिरी देखो लाइन देखो, शरीर संसार शरीर भोग उपभोग, क्या लिख रहा है तारण स्वामी? जीवात्मा आज जो संसार दिखाई दे रहा है अपने को, संसार में संसरण करते हुए दिखाई दे रहे हो, शरीर के सहित दिखाई दे रहे हो, संसार शरीर भोगों में रमते हुए दिखाई दे रहे हो, तो मालूम है आज इस संसार शरीर भोगों में तुम बंधे हुए क्यों हो? तुम आज आ, ये क्या बोलते हैं, आज तुम इस संसार में इन विकारी पर्याय में आ, संसार में जो तुम रमण कर रहे हो, इसका कारण मालूम क्या है?
कि अनादिकाल से तुमने चार प्रकार के शुद्ध दान नहीं दिए, कभी आहार दान से मिलन नहीं किया, कभी ज्ञान दान, ज्ञान, ज्ञान दान से अपने वीतराग स्वभाव के सहकार का आहार नहीं लिया, कभी बाधा रहित अपने औषधि दान को नहीं जाना, और कभी भय रहित कभी अंतरात्मा को स्वीकार नहीं किया। ये चार दान अंतर में नहीं हुए तो ही तुम्हारा संसार, शरीर, भोग क्या चल रहा है भैया? भैया शारीरिक सुख, शरीर में सुखिया बुद्धि पड़ी हुई। संसार में क्या चल रहा है? संसार में संसरण हो रहा है भैया। किसके साथ? कहना पुद्गल के साथ। कहना भाई क्या कर रहा हो? कहना भोग कर रहा है। भोग किसे कहते हैं? एक बार जो वस्तु ग्रहण की जाती है, भोजन आदि भोग, और भोग घर आदि पुद्गल वस्तुएँ जो बार बार उपभोग में आती हैं, तो उपभोग भैया क्या कर रहे हो? मन वच क्रांति, मन से वचन से काया से क्या कर रहे हो? कृत कारित अनुमत, संसार पाप परिग्रह की कृत कारित अनुमोदना कर रहा है। क्यों कर रहा है? क्यों कर रहा है? क्यों कर रहा है? क्योंकि शुद्ध चार दान हमारे अंतर में प्रकट नहीं हुए। कौन से शुद्ध चार दान प्रकट नहीं हुए? कहना तारण स्वामी ने कहा था मिलन आहार, आहार दान से मिलन करो। कौन से आहार से मिलन करें? ज्ञान सहकार आहार, ज्ञान स्वभाव के सहकार के आहार से मिलन करो। अच्छा आहार दान दो, अर्थात आहार दान कैसे दे? कि सब बाधाओं से रहित होके अपने अभय स्वभाव को देखो तो आहार दान हो जाएगा। और अपने शुद्ध स्वभाव में बाधा से रहित शुद्ध स्वभाव में इच्छा, इच्छ, अपनी अंतरात्मा की भावना से, अपनी अंतर इच्छा से शुद्ध स्वभाव में रमण करो, राग देश की बाधा से हटोगे तो औषधि दान हो जाएगा। अरे तारण स्वामी जा तो बड़े कठिन दान है, बाहर में दान देने कहो ना कितना पैसा देने, कहना वो बाहर वाले दान को दान कहा ही नहीं आगम में। आगम में दान तो इन चार दान को ही कहा भैया। क्यों? क्योंकि निश्चय व्यवहार दोनों में घट सकता है। अच्छा हम आपसे एक प्रश्न पूछ रहे हैं, धन के दान को दान क्यों नहीं कहा? बताओ, कोई बताएगा हमें प्रश्न का जवाब? वैसे तो आप लोग हमारी बातों का जवाब देते नहीं हो, लेकिन फिर भी कोई बताएगा कि धन दान को दान क्यों नहीं कहा? आगम में चार दान में कहीं भी किसी भी आचार्य ने धन दान, धन, धन के दान की कोई चर्चा नहीं करी। क्यों नहीं करी? चार दानों में कहीं मंदिर बनवाने का प्रसंग नहीं आया।
मेरा है ही नहीं वो तो मैं कैसे दान कर सकता हूँ?
सही सही है, लेकिन थोड़ा सा और स्पष्ट हो जाए तो बढ़िया, सबको आनंद आ जाए कि पता लग जाए कि वास्तव में अन्य दानों को दान क्यों नहीं कहा गया। मंदिर बनवाने को, पैसा देने को, बाहर में जो अपन और क्रियाएँ करते परोपकार आदि की, उनको दान क्यों नहीं कहा गया? वस्त्र बांटने को, इन सबको दान क्यों नहीं कहा गया? दया तो कहा ऐसे, परोपकार तो कह सकते हैं, लेकिन दान की श्रेणी में क्यों नहीं लाया? दान की श्रेणी में क्यों नहीं रखा?
भैया जी क्योंकि धन जो रहता है वो पुण्य पाप से आता है और भी अनुकूलता रहती है वो सभी पुण्य पाप से ही आती है।
हम्म। देखो, सीधा सा जवाब है, एक शब्द में जवाब दे सकते हैं आप सभी कि देखो, ये चारों दान निश्चय से भी घट सकते हैं, लेकिन धन दान निश्चय से आत्मा कौन सा धन चाहिए? बाहर की पुद्गल वस्तुओं को देना, ये तो बाहर में अपन कर सकते हैं। आहार दान निश्चय भी है और व्यवहार में भी घटाया जा सकता, लेकिन धन्य दान को, कपड़ा दान को कहाँ घटा सकते हैं आप? जहाँ आगम में जितनी भी चीजें दी हुई हैं वो आध्यात्म की साधना के सापेक्ष दी हुई हैं। आचार्य ने जो भी लिखा है वो आत्महितार्थ लिखा है, आत्मा के हित से लिखा है, आत्मा के हित के लिए लिखा है। ये चारों दान निश्चय में घट सकते हैं, पैसे का दान निश्चय में नहीं घट सकता, मंदिर बनवाना निश्चय में नहीं घट सकता, पुण्य की क्रियाओं में तो घट सकता है लेकिन निश्चय में नहीं घट सकता, अंतरात्मा में नहीं घट सकता। और ये चारों जो दान दिए हैं ये अंतरात्मा में घट सकते हैं। आहार भी आत्मा का स्वभाव है, ज्ञान भी आत्मा का स्वभाव है, औषधि भी आत्मा का स्वभाव है, अभय भी आत्मा के गुण है। ये ये चारों दान आत्मा के गुण है, धन आत्मा गुण नहीं हो सकता। हाँ, अब आप चैतन्य धन कह दो तो वो बाहर की वस्तु नहीं है, वो आत्मा का त्रिकालिक स्वभाव। बाकी दानों को आप चेत, चेतना पर नहीं घटा सकते, स्वभाव कर सकते हो, स्वभाव से बाहर की चर्चा हो सकती है, लेकिन ये चारों दान आत्मा के गुण है, ज्ञान भी, आहार भी, औषधि भी और अभय भी, ये आत्मा के गुण है। इसलिए आगम में जो कुछ भी दिया है वो सब आत्मा से लिया गया है और अपनी अज्ञान मूल बुद्धि ने सब बाहर घटा दिया, और सब बाहर घटा दिया अपन ने। स्वाध्याय से रहित है ना जीव, सत्य धर्म को नहीं जानते, तो बाहर ही आहार करवा के अपने आप को धर्मात्मा मान रहा है, पात्र को करवा रहे हैं, कुपात्र को करवा रहे हैं, कोई विवेक ही नहीं। क्यों? तो ज्ञान ही नहीं है। और आचार्य भगवंतों ने चारों आहार अंदर की कहा है भाई। अब ये बातें समझना बहुत दुर्लभ है। जब आप गहन खुद चिंतन करोगे, खुद आत्म गुणों को अपने सापेक्ष अनुभव करना चाहोगे, तब ये बात समझ में आएंगी कि निश्चय दान और व्यवहार दान में क्या अंतर है। व्यवहार दान हमेशा पर के लक्ष्य से होते हैं, जब तक निश्चय ना हो तब तक व्यवहार दान होते ही नहीं। <laughs> व्यवहार दान भी तब माने जाते हैं जब चार निश्चय हो। मान लीजिए चार निश्चय दान आपके पास ना होना और आप यदि आहार करवाओ किसी को तो भी वो मात्र वो मात्र वो मात्र क्रिया है, वो आगम सापेक्ष दान नहीं है। जिनेन्द्र परमात्मा द्वारा कहा गया दान नहीं है, वे चार दानों की श्रेणी में नहीं आएगा। आत्मज्ञान पूर्वक सम्यक के लक्ष्य से आपकी विशेष होनार, विशेष भावना से जो दान होता है, उस दान को आगम में दान संज्ञा दी है। और भाई हम जो मंदिरों मंदिर बनवाए जा रहे हैं और पैसे पे पैसे दान दिए जा रहे हैं और लाखों की बोली लिए जा रहे हैं और करोड़ों रुपए दिए जा रहे हैं, इन सबका क्या होगा? जीवात्मा ध्यान रखना, सोच समझ के देना, किसको पात्र को देना, और इन सब वस्तुओं का उपयोग जिन धर्म की यथार्थ प्रभावना में हो वहीं देना, हर कहीं मत दे देना जीवात्मा, क्योंकि हर कहीं दोगे तो पापानुबंधी पुण्य भी नहीं बनेगा। इसलिए अपने को यहाँ बहुत अच्छे सम्मान के भैया विचार करके शुद्ध वीतराग धर्म की प्रभावना में, जिन शासन की महिमा में अपने को अपना सहयोग देना है भैया, अपनी भावना उत्कृष्ट हो और निश्चय चार दान का स्वरूप दो जानोगे तो तारण स्वामी कह रहा है अनंत मिलन, अनंत चतुष्टय मिल जाएगा। देखो तुमने कभी सुना है दान देने से अनंत चतुष्टय की प्राप्ति होगी? तारण स्वामी दे रहे हैं, पता। तारण स्वामी कह रहे हैं तुम चार प्रकार के दान दो तुम्हें अनंत चतुष्टय स्वभाव मिल जाएगा। तारण स्वामी चार प्रकार के दान से अनंत चतुष्टय, क्या ना नई बात है। <laughs> भगवान जी यही तो, यही तो अध्यात्म है, यही तो क्रियाकांड का पर्दाफाश किया तारण स्वामी ने। क्रियाकांड आडंबर बाहर के मायाचार का पर्दाफाश किया है। और क्या क्या कहा है कि देना है तो पात्र को देना, कुपात्र को मत दे देना। कुपात्र को दोगे तो नरक नरक गति का बंद होगा, पापानुबंधी पुण्य भी नहीं बनेगा, पा, पापानुबंधी पाप बनेगा। यदि यदि कुलिंगियों को दोगे तो पापानुबंधी पाप बनेगा। और यदि भाई कोई सदाचारी जीवों को खिलाओगे लेकिन सम्यक की भावना से रहित खिलाओगे तो पापानुबंधी पुण्य बांधेगा। और ये चार प्रकार के शुद्ध दान अंतर में प्रकट करने के बाद यदि तुम दान दोगे तो फिर पुण्यानुबंधी पुण्य बनेगा तुम्हारा, फिर वो पुण्य तुम्हें निर्माण में कारण बनेगा। पुण्य निर्माण में कारण बनेगा मतलब पुण्य से मोक्ष नहीं जाओगे, कारण बनेगा मतलब संयोग में धार्मिक अनुकूलताएं बनी रहेंगी। जिन शासन की महिमा भगवान का उपदेश तुम्हारे जीवन में सद्भाव रूप बना रहेगा। पुण्य का काम ये रहेगा कि तुम्हारी साधना बाहर से चकाचक रहे, तुम्हारे ऊपर कोई तुम्हें कोई जहर पिलाएगा तो वो तारण स्वामी की तरह अमृत बन जाएगा, नहीं तो वो तुम्हें नदी में डुबाएगा तो वो अति से हो जाएगा, तुम्हारे टापू निकल जाएंगे। और तुम अच्छे से अंतर निश्चय दान में, ज्ञान ज्ञान आहार में, औषधि दान में तुम अतीन्द्रिय आनंद के ज्ञान ज्ञान सरोवर में रमते रहोगे।
<laughs> कहना भैया तारण स्वामी के पास समझ में ही नहीं आता। अरे चिंतन करोगे तो समझ में आएगी ना। इच्छन्ति ज्ञान रमण बाधा विमुक्ति भेसच। इच्छा तो करो, इच्छा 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 इच्छा। इच्छा करो इच्छा करो इच्छा करो भगवान जी, अपने अभय ज्ञान विज्ञान में निशंक स्वभाव में आचरण करने की इच्छा करो। वही नहीं कर पाए तो, तो शरीर, संसार, भोग उपभोग, मन वचन काय, इनमें लगे रहो। कृत कारित अनुमोदना से संसार की अनुमोदना करो। नित्य निगोद से निकल आए हो, इतर निगोद जाना है। बाधा बाधा उपदेश परिणय प्रमा प्रमाण बाधा इंद्रिय विषय। देखो तारण स्वामी क्या कह रहा है। तारण स्वामी ऐसे शुद्ध आहार को करने में बाधा क्या है? किसी भव्य जीव ने म्यूट खोला है, प्रश्न कर सकता है वो। भाई गलती से खोला हो तो हम नाम ले इससे पहले सब अपना म्यूट चेक कर ले, होस्ट उसे बंद कर दे, ठीक है। तो तारण स्वामी बाधा क्या है भैया? हमें चार दान देने में बाधा क्या है? उदय भैया आपका ही खुला हुआ है। क्या कह रहा है भगवान जी? तारण स्वामी से पूछा गया कि तारण स्वामी हम ये चार दान की बात सुन रहे हैं अंतर वाले, हमें इन चार दानों को देने में क्या बाधा है? आप हमें बाधा बताइए कि इन चार दानों को देने में हमें क्या बाधा। आप तारण स्वामी से पूछो कि तारण स्वामी हमें जो चार दान देना है इनमें हम चार दान दे पाए, हम चार दान कर सकें, इसमें हमें क्या बाधा है? तारण स्वामी कहते हैं संसार में जो तुम्हें रुचि वो बाधा है, शरीर की रुचि बाधा है, इंद्रिय के भोग उपभोग वो बाधा है, मन का मन का रस, वचन बोलने का रस, क्या बोलते हैं, मन वचन काय, काय में एक एक में एक होने का रस, ये विकारी पर्याय है कि नहीं? और कृतकारित अनुमोदना से मन वचन काय कृतकारित अनुमोदना से जो तुम संसार में रमण कर रहे हो, ये सब बाधक कारण है। और देखो, और इन सब में रत, रत होने रूप बाधा उपदेश परिणय प्रमाण कुलिंगियों का उपदेश। अरे हाँ ठीक है, खाओ पियो ऐश करो, खाओ पियो मौज उड़ाओ। जी ऊपर कर दो इस पैराग्राफ को पूरा फर्स्ट ऊपर। तो क्या है कि कुलिंगियों को दान दे रहे हो ना, बाधा उपदेश परिणय प्रमाण, कुलिंगियों की बात को प्रमाण मान रहे हो ना, ये बाधा है। बाधा इंद्रिय विषय, पांच इंद्रिय के विषय के जो भोग है ना, ये चार, ये पांच इंद्रिय, ये चार दान देने में, अंतर निश्चय के चार दान देने में क्या बाधा है? के लिए पांच इंद्रिय के जो विषय भोग है ना, ये बाधा है भाई।
देखो, नहीं हो रहा ना विश्वास। संसार, शरीर, भोग, उपभोग, मन, वचन, काय, क्रांति मतलब काय, कृत, कारित, अनमत, इनसे अपन क्या कर रहे हैं? पाँच इंद्रिय विषय भोगों में रत है। इससे अपना क्या हो रहा है भैया? हम पाँच इंद्रिय विषय भोगों में रहते हैं तो क्या बिगड़ रहा है? आपके जो निश्चय वाले चार दान कहे थे ना, आहार दान कहा था, आत्मा से मिल, आहार आहार, परम आहार में अपना अनंत चतुष्टय में आत्मा, इससे मिलो और इसके सहकार से ज्ञान का आहार करो, अभय रहो, निशंक होके वर्तो, अभय भाव से अपने ज्ञान आहार में डटे रहो। और भैया देखो तो सर्व बाधाओं से रहित औषधि अपनी आत्मा परम अतीन्द्रिय अनंत चतुष्टय में है। हाँ हाँ भैया कितनी अच्छी बात है, कितनी अच्छी बात है, आनंद आ गया सुन के, आनंद आ गया। तो भैया आनंद आ गया ना, तो अब चारों दान दो। भाई अंदर से कछु हो ही नहीं रहा, बाहर तो आनंद आ गया सुन के, भाई अंदर कछु काय नहीं हो रहा। शरीर, संसार, भोग उपभोग, मन वचन काय, कृत काय अनुमोदना से क्या कर रहे हो? को ज्ञानियों का उपदेश सुन रहे हो, परिणय प्रमाण और उस रूपी परिणति बना के उसी को प्रमाण मान रहे हो। आ कुलिंगी जो कह रहा है वही सही है, कुलिंगी जो कह रहा है वही सही है। तो ज्ञान से जो घर पत्र परिवार कह रहे हैं अरे हाँ भैया ये भी तो जरूरी है, ये भी तो सही है, ये भी तो सही है। पुण्य करो, पुण्य करो, पुण्य करो, पुण्य में ही धर्म है। अरे नियम ले लो, व्रत ले लो, संयम ले लो, है ना, आत्मा महात्मा होती है क्या, फालतू बातें मत करो। हम्म। तो क्या करते हैं भैया अपन, कुलिंगियों के, पंडितों के, आ, क्या कहते हैं, नाना प्रकार के अज्ञानी जीवों के वचनों का विश्वास करके उन्हीं को प्रमाण मान लेते हैं। कुलिंगियों का उपदेश सुन के जो आगम के जानकार नहीं है, जिनके अंदर खुद पूजा नाम प्रतिष्ठा की चाहना है, जो भगवान की वाणी से विपरीत बोलते हैं, ऐसे कुलिंगियों के वचनों को प्रमाण मानते हैं, परिणय उस रूप परिणति बनाते हैं। तो ऐसे जीवों को ऐसे शुद्ध चार दान कभी प्रकट नहीं होते। बारह इंद्रिय विषय, और जो जीव इन पाँच इंद्रिय के भोगों में अपने आप को सुखी मान के इनमें ही रत हो जाते हैं, ऐसे जीवों को कभी भी चार दान की प्राप्ति नहीं होती, नहीं होती, नहीं होती। ये भगवान के वचन है। क्या करना है पता कि भैया बहुत दिक्कत है। इंद्रिय विषयों के, इंद्रिय सुख के बिना तो जीना अकाल्पनिक है, कल्पना भी नहीं कर सकते हम इंद्रिय सुख के बिना रहने की। ठंड नहीं सहन कर सकते, गर्मी सहन नहीं कर सकते, भूख सहन नहीं कर सकते, प्यास सहन नहीं कर सकते। हम इन इंद्रिय विषयों के संयोग के बिना अपने जीवन की कल्पना भी नहीं कर सकते।
हम इस समाज के बिना अपनी कल्पना नहीं कर सकते, हम परिवार के बिना अपनी कल्पना नहीं कर सकते, हम क्या बोलते हैं इन कसायों के बिना अपने जीवन की कल्पना नहीं कर सकते। हम नाना प्रकार की अज्ञान मानता, नाना प्रकार के बाहर के परिणमन जो चल रहा है संसार में, उसके बिना हम अपने जीवन की कल्पना भी नहीं कर सकते, कल्पना भी नहीं कर सकते हम। अरे क्या हम कल्पना भी नहीं कर सकते? बिल्कुल नहीं कर सकते। तो क्या करना चाहते हो आप भैया? हमें तो इंद्री, इंद्री बाधा, इंद्री विषय, इंद्रियों के विषयों की इच्छा होने के कारण से ही हमारे जीवन में बाधा पड़ी हुई है। ज्ञान आहार, आहार दान, ज्ञान, ज्ञान दान, आहार दान, औषधि दान, अभयदान, ये चार दान क्यों नहीं हो पा रहा है? क्योंकि हमारी रुचि बाहर में संयोगों में डटी हुई है। देखो नीचे क्या करें, दृष्टि आदिष्टि, देखो देखो जो अपनी दृष्टि है वो कैसी हो रही है? आदिष्टि, मिथ्या दृष्टि हो रही। जो देखना चाहिए, <laughs> हे भव्य जीव, अरे इस सब बाधाओं से हटके अपनी दृष्टि कहाँ जाना चाहिए? अपने इष्ट स्वभाव पे जाना चाहिए। आदिष्टि, मिथ्या श्रद्धान छोड़ना चाहिए अपने को, मिथ्या दृष्टि पने को त्यागना चाहिए। <laughs> क्यों त्यागना चाहिए भैया? क्योंकि देखो तो जब अपन इन चौदह दृष्टि के माध्यम से, अर्थात जब हम मिथ्या श्रद्धान को छोड़ के इस दृष्टि के माध्यम से आदिष्टि जिसे आज तक नहीं देखा, जो आज तक अपनी नजरों में नहीं आया, वो अतीन्द्रिय निराकार चैतन्य महाप्रभु जिस निश्चय दान की यहाँ तारण तारण देव चर्चा कर रहे हैं, जो आत्मा का त्रकालिक स्वभाव है, वो आत्मा का त्रकालिक स्वभाव, वो आत्मा की चैतन्य महावस्तु दृष्टि आदिष्टि जिसको आज तक तूने नहीं देखा, उसे अपनी दृष्टि में देख। दृष्टि दृष्टि, अरे देखते हो देखते हो देखते हो, वो ही श्रेष्ठ अनंत गुणों का पिंड है। इस श्रेष्ठ अनंत गुणों के सत्य पिंड में देख देख देख, इसी में रीच अपने सत्य श्रेष्ठ स्वभाव के सहकार में रमण कर, अपनी दृष्टि में देख, यही श्रेष्ठ है, यही अनंत गुणों का पिंड है। समय इष्टि, देखते हो देखते हो देखते हो, समय इष्टि नाम की दृष्टि से इसी स्व समय शुद्धात्म इष्ट स्वभाव में रमन कर। सह इष्ट उत्पन्न, देख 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 देख, अपना वीतराग अनंत चतुष्टय में इष्ट स्वभाव अनुभूति में प्रकट हुआ है। इष्टि, अरे इसी उत्पन्न इष्टि के माध्यम से क्या कर, अपने अनंतानंत इन चौदह दृष्टियों के माध्यम से अपने अनंतानंत चतुष्टय में अपने एकमात्र वीतराग स्वभाव के आनंद में डटे रहे, आनंद में डटे रहे। अरे गुरु महाराज बहुत कठिन हो गया, बहुत कठिन हो गया, बहुत कठिन हो गया जी। नीचे वाला प्रोग्राम चालू हो गया, ये सब खत्म हो गया। और ऊपर हाँ यही चल रहा है, ये भी पूरा हो गया लगभग। क्या कह रहा है कि हे जीवात्मा, सब बाधाओं से छूटकर अपनी दृष्टि सर प्रकार से अपने ईष्ट स्वभाव में लगाओ। दृष्टि के माध्यम से आदृष्टि, जिसे नहीं देखा उसे देखो। दृष्टि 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 के माध्यम से समय इष्टि, सह इष्टि, उत्पन्न इष्टि, इन सब दृष्टि के माध्यम से अपने एकमात्र वीतराग स्वभाव को अपनी दृष्टि में देखो। मुक्ति इष्टि, इससे क्या होगा? अरे देखो तो देखो तो देखो तो अपना अपनी मुक्ति इष्टि नाम की दृष्टि से या इष्ट स्वभाव की दृष्टि से अपनी इष्ट मुक्ति सर शब्द अशब्द गुपित क्या होगा? अपने अंतर ज्ञान सरोवर अशब्द स्वभाव जो शब्द में अभी आपको सुनाई दे रहा है वह गुप्त वीतराग स्वभाव स्वानुभूति में प्रकट हो जाएगा और अपने अंतर में जय जयकार मच जाएगी बात। देखो भगवान आत्मा, अरे कभी तो कह दिया करो कि तारण स्वामी के वचन सत्य हैं, ध्रुव है, प्रमाण है और मुझे स्वानुभूति से स्वीकार। कितना गजब का सिद्धांत दे रहे हैं तारण स्वामी हम्म। कि अपने अंतर की दृष्टि के माध्यम से, इष्ट स्वभाव की दृष्टि के माध्यम से, मुक्त स्वभाव की रुचि के माध्यम से अपने अंतर में सर, इष्ट सर, कौन सा शब्द सर, अशब्द सर, गुपित सर, इन तीन तीन सरोवर को प्रकट करो, शब्द सरोवर को प्रकट करो। ये ज्ञान में जिनेन्द्र भगवान के अनुभव प्रमाण वचन, ये शब्द सरोवर है। इन वचनों के माध्यम से अपने अतीन्द्रिय आनंद स्वभाव की अनुभूति अशब्द सरोवर है और अपने वीतराग गुप्त स्वभाव का अनुभव में डूब जाना, लीन हो जाना, शुद्ध उपयोग को प्राप्त कर लेना गुप्त सरोवर है। कैसे? इन मुक्ति नाम की इष्ट दृष्टि से, समय नाम की इष्ट दृष्टि से, उत्पन्न नाम की सह इष्ट दृष्टि से क्या करो? अपने इस ज्ञान सरोवर को, अर्थात शब्द सरोवर को, अशब्द सरोवर को, गुपित सरोवर को, भगवान की दिव्य ध्वनि में उत्पन्न अपने अतीन्द्रिय आत्मा के गुप्त स्वभाव का अनुभव कर लो। तीन सरोवर की रमणता प्राप्त कर लो, तीनों सरोवर को प्रकट कर लो। अरे देखो तो अंतर में ये इष्ट ज्ञान में सरोवर है, शब्द सरोवर ये भगवान की दिव्य ध्वनि का चिंतन मनन अनुभव पूर्वक, तत्व के श्रद्धान पूर्वक भगवान की अमृत में ज्ञान रस को झरती हुई इस दिव्य ध्वनि, दिव्य ध्वनि का चिंतन मनन होना ये शब्द सरोवर है। और इस चिंतन से पार हो जाना, अतीन्द्रिय आत्मा की अनुभूति के काल में डूब जाना, ये अतीन्द्रिय उन शब्दों के वेदन को प्राप्त कर लेना, स्वानुभूति में प्रकट कर लेना अशब्द सरोवर है। और उसी में पूर्णतः डूबना, उपयोग की डुबकी लगा लो, उस गुप्त स्वभाव के सहकार में डूब जाओ, साधु दशा ग्रहण करके सदुपयोग को प्राप्त कर लो, स्वानुभूति में निमग्न रहो, ये है गुप्त सरोवर। क्या करना है?
क्या ना, हे तारण स्वामी तुम अंतर्यामी, तुम्हारी जय जयकार। कहना क्यों भैया? कि गुरुदेव आपके अंदर तो ये सब उत्पन्न हो गया है, तो आपकी सटपट आपकी माया आप संभालो, हमारे तो पल्ले कछु पड़ी नहीं रही कि का गुप्त सरोवर, का अशब्द सरोवर, का ईष्ट सरोवर, कौन सी रष्टि दृष्टि, कौन सी रिष्टि दृष्टि, कौन सा दिष्ट स्वभाव, कौन सा अरिष्ट स्वभाव, कहना कच्छू नहीं पता भैया का हो रहा है, का कह रहे हो, का कह रहा हो, कौन सी बाधा है, कौन सी अबाधा है, कौन सा ज्ञान आहार है, कौन सा अज्ञान आहार है, कहना गुरुदेव हमें कच्छू नहीं पता भैया। इसलिए क्या कहो, हो तारण स्वामी तुम अंतर्यामी। और कहना आप तारण स्वामी हो, आप अंतर्यामी हो, और आपकी माया आप ही जानो, आपको काम आप संभालो, हमें आनंद में रहने दो। कहाँ आनंद में रहने दो, रहने दो कि संसार शरीर भोग उपभोग मन वचन काय से कृत कारित अनुबोध न करके हम वापस निगोद जाने के लिए तैयार हैं। सही है ना? कह रहे गुरुदेव के वचन सत्य है, ध्रुव है, प्रमाण है, और हमें ये तो दो स्वीकार है। ना भैया, ना हम यहाँ कहेंगे ना हम वहां कहेंगे। चलिए दीदी कोई बात नहीं, कोई कुछ नहीं कहे, अगला पैराग्राफ खोल दीजिए, कम से कम ग्रंथ का वांछन ही आगे बढ़ा पूरा करें, फॉर्मेलिटीज तो पूरी करनी पड़ेगी ना, ग्रंथ खोला है तो पूर्ण तो करना पड़ेगा। हम्म, अनुभव में आए या ना आए, वांछन तो करना ही है कहना। देखो भैया चार दान
ऐसा भी कह सकते हैं भैया जी कि सम्यक दर्शन को ज्ञान दान से और सम्यक ज्ञान को आहार दान आहार दान से घटाया है, ऐसा भी कह सकते हैं। उनसे जोड़ के।
एक सम्यक दर्शन में चारों दान घट, घट जाएंगे, और जहां सम्यक दर्शन और ज्ञान युगपत होता ही है, श्रद्धा को स्वीकार करने वाला ज्ञान है ही, और जहां ज्ञान आहार होगा वहां श्रद्धान हो गई, बिना श्रद्धान के ज्ञान आहार हो नहीं सकता।
जी।
श्रद्धा सम्यक होगी, सम्यक दर्शन होगा तो ही ज्ञान का आहार होगा, और आहार मिलन मतलब श्रद्धान, और उसको निरंतर ज्ञान में प्रतीति रूप जो बर्तना हो रही है उसे ज्ञान आहार के ही रहे, और उसी से जो ज्ञान की निशंकता है उसे अभि अभय ध्यान के ही रहे, और सभी बाधाओं को छोड़ के जो ज्ञान अपने में आचरण कर रहा है, चारित्र में रमण कर रहा है, वो ही तो क्या कहते हैं औषधि दान है।
जी।
राग द्वेष कसाय को सब नाश कर रहा है। चारों दान एक ही स्थान पे है, जहाँ श्रद्धान ज्ञान है वहां चारित्र भी होता ही है। तो जहाँ चार दान है वहां दर्शन ज्ञान चारित्र तीनों है निश्चय से।
हाँ मतलब समझने के लिए वैसा घटा भी सकते हैं इनको ना।
तारण हाँ बिल्कुल, चिंतन में
सम्यक दर्शन को ज्ञान दान से, सम्यक ज्ञान को आहार दान से।
हाँ हाँ बिल्कुल, आप घटाने के लिए अपन श्रद्धान से, ज्ञान से, चारित्र से, तीनों से अलग अलग घटा सकते हैं
जी।
अपनी भूमि के अनुसार। तारण स्वामी के ग्रंथ में बहुत रहस्य होते भैया, उनको निकालना भगवान क्या कसौटी है, ज्ञान की कसौटी है। तारण स्वामी की जो साधना है वो तीक्ष्ण ज्ञान की कसौटी पे खरे उतर के हुई है। और ऐसे अपने गुरुदेव ऐसे हैं तारण स्वामी कि उन्होंने एकमात्र शुद्ध आत्मा को आधार बना के पूरा संयम लिखा। आप कोई सा भी ग्रंथ उठा लो विश्व का, जितने मैंने पढ़े हैं उसके अनुरूप कह रहा हूँ, इस विश्व में जितने आध्यात्मिक ग्रंथ अभी धरती पे उपलब्ध हैं और देखने में आए हैं, उनमें कोई सा भी ग्रंथ उठा लो, चरणानी योग की चर्चा, करणानी योग की चर्चा, प्रथमानी योग की चर्चा जिस अध्यात्म से घटा के तारण स्वामी ने करी है, द्रव्यानी योग का तो पूरा समागम है ही। तारण स्वामी ने करणानी योग, चरणानी योग और प्रथमानी योग को जिस आध्यात्मिक शैली में लिखा है, ऐसा कोई दूसरी कृति इस विश्व में अभी तक मेरी नजरों के सामने प्राप्त नहीं हुई। ऐसे तारण स्वामी मिले अपने।
जी।
और इस पंचम काल के पहले अवधि ज्ञानी, इनके ज्ञान को समझना और सर्वार्थ सिद्धि जाने वाले दूसरे मुनि पूज्यपाद स्वामी के बाद तारण स्वामी इस पंचम काल से, ऐसे छायिक सम्यक दृष्टि, ऐसे तारण स्वामी जैसे संत का उदय होना ये महान क्रांति है। और उनके पंथ में आपका जन्म होना ये समझो अनंत उत्कृष्टता को प्राप्त करना है। और उसके बाद उनकी उनकी इस ज्ञान में अमृत देशना को समझना और उसका अभिप्राय निकाल लेना, यदि किसी कोई निकाल ले तो ये समझो जन्मों जन्मों के पाप, <laughs> अरे अनंत अनंत जन्मों तक यदि तारण स्वामी के चैत्यालय में पोछा भी लगाओगे ना तो भी कर्ज नहीं चुका पाओगे अनंत जन्मों तक।
जी।
इसलिए एक ही उपाय है, यदि सम्यक दर्शन प्राप्त कर लो तो आत्मज्ञान प्राप्त कर लो, मुक्ति को प्राप्त कर लो, तो तारण स्वामी का ऋण उतर जाए अपने जीवन से। और नहीं तो तारण स्वामी जैसे संत मिलना तो भैया असंभव है। अगर हम गुरु महिमा कहने लगे तो एक घंटा उसमें ही निकल जाए। तो गुरु महिमा तो गुरु महिमा ही है भैया, गुरु तो गुरु ही होता, गुरु जैसा प्रकाश दुनिया में दूसरा कोई नहीं। तो भैया अपने को ये बात रहस्य समझने है, सब समझने ही नहीं है, स्वीकार करना है। और जीवात्मा जब ये गुरुदेव की अमृत में ये दिव्य ध्वनि जिस समय अपने स्वीकार होगी, उस समय पता लगेगा भगवान आत्मा की क्या अतिशय भगवान के चैत्यालय का, तारण स्वामी के चैत्यालय क्या अतिशयकारी हैं, गुरुदेव की वेदी प्रतिष्ठाएं क्या अतिशयकारी हैं। अब अपन ने उन्हें भ्रष्ट कर दिया वो बात अलग है। गुरुदेव की प्रतिष्ठाएं कितनी अतिशयकारी हैं, उनके चैत्यालय कितने अतिशयकारी हैं, उनके ग्रंथों का स्थान वांछन तिलक कितना अतिशयकारी है। गुरुदेव के एक एक क्या बोलते हैं, गुरुदेव की अमृत वाणी के एक एक शब्द में वीतरागता भरी हुई। इतना शुद्ध पंथ जहाँ उन्होंने व्यवहार में अरिहंत भगवान को भी बाहर की क्रियाकांड आडंबर रूप स्थान नहीं दिया, जहाँ उन्होंने पंच परमेष्टि अरिहंत परमात्मा को भी वंदन किया है तो वो अपने गुणों की प्राप्ति के लिए किया है। किसी भी बाहरी आडंबर को एक भी एक भी क्रिया को स्थान नहीं दिया तारण स्वामी ने। आप पूरे चौदह ग्रंथों में से बिना आत्मा के अभिप्राय के एक भी क्रिया ला के बता दो। अरे उन्होंने भगवान के जो छत्तीस चौतीस अतिशय तक लिखे ना, चौतीस अतिशय अष्टप्रतिहार मूल गुण आदि उन्होंने जो भी लिखा, सब कुछ सब कुछ अध्यात्म से लिखा, सब कुछ। अरे षट सरोवर, छह कमल, और क्या बोलते हैं ही घित कीर्ति देवी, गर्भ कल्याणक, जन्म कल्याणक, पंच कल्याणक, एक भी आगम का एक भी विषय नहीं छोड़ा उन्होंने, जिसकी चर्चा तारण स्वामी ने ना की हो। लेकिन संपूर्णता से आध्यात्मिक, और देखो तो अनुष्टक छंद में उनकी रचनाएँ जैसी रचनाएँ नहीं मिलती कहीं। अनुष्टक छंद का उपयोग और भी आचार्यों ने किया है, कबीरदास आदि इन लोगों ने भी किया। उस समय अनुष्टक छंद बहुत प्रचलित थे तारण स्वामी के समय, लेकिन अनुष्टक छंद के जो अपभ्रंश भाषा का उपयोग जो तारण स्वामी ग्रंथ में है, वो आपको और कहीं मिलेगा नहीं, जितना अधिक बहुलता से तारण स्वामी ग्रंथों में। तो सोचो कौन से गुरु हैं अपने, कैसे अद्भुत अनमोल मार्ग को देखे गए तारण स्वामी। व्याकरणाचार व्याकरणाचार कहो उन्हें, संगीताचार्य कहो उन्हें, क्या बोलते हैं, अध्यात्म का शिरोमणि कहो उन्हें, क्या कहोगे आप? सारी सारी विद्याएँ तो उनके ग्रंथों में मिलती हैं। आगम आचार, आगम का भी जो उन्होंने सैद्धांतिक निरूपण किया, एक शब्द कोई कोई ग्रंथ का नहीं काट सकता। एक शब्द काट के बता दो चौदह ग्रंथों में से कोई। अकाट वाणी, ऐसी ऐसे ही थोड़ी ना भगवान महावीर के समोषण में दिव्य ध्वनि सुनी थी भगवान आत्मा। इसलिए भैया अपन बहुत सावधानी से, बहुत बहुमान से इन ग्रंथों को सर पे लेके नाचते तो हैं, इन ग्रंथों को एक बार हृदय में लेके नाच लें तो ऐसी आनंद महिमा बहेगी जीवात्मा, ऐसी आनंद महिमा बहेगी कि पता नहीं लगेगा कब मुक्ति हो जाएगी। ये देखिए हम तो कहते रह जाएँगे, आप भी अच्छे जीव हैं भैया, सुन लेते हैं हमारी बातें, हम कुछ भी कहें अच्छा कहें तो भी सुन लेते हैं, बुरा कहें तो भी सुन लेते हैं। <laughs> हमसे ज्यादा पात्र जीव तो आप लोग दिखाई देते हैं। तो भैया ठीक है, तो अपन आज की चर्चा को यहीं विराम देते हैं इसी भावना के साथ कि कुछ ना मिले तो ना मिले, और सब कुछ छूट जाए तो भी छूट जाए, लेकिन अंतर हृदय से एक भावना जरूर बनी रहे, गुरुदेव की शरण तीन काल तीन लोक में कभी ना छूटे। कम से कम इतनी भावना दिन में चार छह बार भालिया करो रे जीवात्मा, इतनी भावना भालिया करो कि तारण स्वामी जैसे संतों का समागम, तारण तरन देव की करुणा और ये गुरुदेव जिनेन्द्र भगवान का उपदेश मेरे जीवन से एक क्षण के लिए भी कभी ना जाए।
जय हो जय हो जय हो।
इतनी भावना वाला।
इतनी भावना भालोगे तो कल्याण हो जाएगा भगवान। जय नमोस्तु। तुम आनंदिमौ। चेन।